हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेहतर नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए पास में बनी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज का टॉपिक है शब्द विचार। टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि प्रत्येक नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और जिससे आप उस वीडियो को देख पाएँ। तो शुरू करते हैं शब्द विचार। सबसे पहले देखा जाए तो शब्द होता क्या है? शब्द शब्द का, शब्द की परिभाषा क्या होती है? शब्द होता है वो वर्णों से मिलके बनता है, वर्णों से मिलकर बनता है। वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण होते हैं स्वर और व्यंजन, अर्थात स्वर और व्यंजनों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। अर्थात शब्द का निर्माण वर्णों के वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। सार्थक का तात्पर्य यह है कि समूह ऐसा हो जो अर्थ देने वाला हो। सार्थक से अर्थ, यानी समूह कैसा हो, अर्थ देने वाला हो। जैसे वर्ण है आपके ज, दूसरा वर्ण है आपके ल। अब इनका हम मिलान करते हैं तो शब्द का निर्माण होता है जल। ये बिल्कुल सार्थक शब्द है, ये बिल्कुल सार्थक शब्द है। अगर इसको हमने लज लिख दिया तो क्या ये सार्थक होगा? बिल्कुल नहीं होगा। अब वर्णों से शब्द बनते हैं, शब्दों से क्या बनता है? वाक्य। शब्दों से वाक्य बनता है, अर्थात ये एक प्रोसेस है। वर्ण से शब्द, शब्दों से वाक्य, और वाक्य से एक भाषा का निर्माण होता है। भाषा का निर्माण वाक्य से होता है। वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं और शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। और जब वाक्य का सार्थक समूह बन जाता है तो वो एक भाषा का निर्माण है वो करती है। शब्दों की, शब्द की परिभाषा देख लेते हैं। एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं, जैसा कि मैंने पूर्व में बता दिया। शब्द के भेद, शब्द की उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर, रचना या बनावट के आधार पर, प्रयोग तथा अर्थ के आधार पर शब्दों के निम्न भेद किए जाते हैं। आज हम पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ शब्द की उत्पत्ति व स्रोत के आधार पर।
उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकार कितने हैं? उत्पत्ति एवं स्रोत के आधार पर हिंदी भाषा के, भाषा में शब्दों के निम्न चार उपभेदों में बांटा गया है। निम्न चार उपभेदों में बांटा गया है। वो कौन कौन से देख लेते हैं। सामान्यतः चार भागों में बांटा गया, लेकिन आजकल एक पांचवा भाग भी इसके अंदर सम्मिलित हो गया है। तो इसमें पहला भाग है तत्सम, दूसरा है तद्भव, देशज, विदेशी, और पांचवा एक और आ गया जिसे हम शंकर कहते हैं। तो आज हम है वो इन दो के बारे में पढ़ेंगे, तत्सम और तद्भव शब्दों के बारे में अध्ययन है वो करेंगे। तत्सम शब्द, तत्सम का संधि विच्छेद अगर करें तो इसका अर्थ होता है तत्दन सम। सम का अर्थ होता है समान और तत् का अर्थ होता है उसके, अर्थात इसका सामान्यतः अर्थ होता है उसके समान। उसके समान किसके समान अभी देख लेते हैं। किसी भाषा में प्रयुक्त उसकी मूल भाषा को तत्सम कहते हैं, यानी किसी भी भाषा में प्रयुक्त उसकी मूल भाषा को तत्सम कहते हैं। मूल भाषा जिससे उस भाषा का जन्म हुआ है। हिंदी की मूल भाषा संस्कृत मानी जाती है। हिंदी की मूल भाषा संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त हो जाते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। अर्थात हिंदी की मूल भाषा कौन सी है? संस्कृत है। ठीक है। अब संस्कृत के वे शब्द जो ज्यों के त्यों हिंदी में प्रयुक्त हो गए, उनमें कोई बदलाव नहीं किया गया। संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त हो, हो गए उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। अब इससे पहले देख लेते हैं कि ये हमारी हिंदी भाषा का विकास किस तरीके से हुआ। सबसे पहले संस्कृत है वो जननी भाषा है, संस्कृत जननी भाषा है। उसके बाद में आई वैदिक संस्कृत, उसके बाद में आई लौकिक संस्कृत, जिसमें ये जो लोगों द्वारा बांची जाने वाली संस्कृत थी। उसके बाद में पाली, उसके बाद में प्राकृत, उसके बाद में अपभ्रंश, उसके बाद में शौरसेनी, और शौरसेनी के बाद में आई हिंदी। तो हिंदी है वो हमारी शौरसेनी भाषा से निकली हुई है और हिंदी की मूल भाषा संस्कृत है। इसके उदाहरण है वो बाद में देखेंगे तद्भव पढ़ने के बाद में। तद्भव शब्द उच्चारण की सुविधा अनुसार संस्कृत के वे शब्द जिनका हिंदी में रूप परिवर्तन हो गया, हिंदी में तद्भव शब्द कहलाते हैं। अब तत्सम शब्दों के अंदर तो क्या हुआ था कि संस्कृत के वे शब्द थे जो सीधे हूबहू ज्यों के त्यों जैसे संस्कृत में थे वो सीधे सीधे हिंदी में हमने प्रयुक्त कर लिए, तो वो तो तत्सम कहलाते हैं। और तद्भव में क्या हुआ कि उच्चारण की सुविधा अनुसार हमने अपनी उच्चारण की सुविधा अनुसार क्या किया, सब सब तो वो भी संस्कृत के थे, लेकिन हमने अपनी उच्चारण की सुविधा अनुसार और समय और परिस्थिति के अनुसार उन शब्दों में क्या किया, थोड़ा सा बदलाव कर लिया। तो जैसे वो बदलाव हुए तो वो बदलाव के साथ में हमने उन उस शब्दों का क्या किया, अपनी भाषा में प्रयोग करने लग गए। तो ऐसे शब्दों को तद्भव शब्द है वो कहते हैं। अब देखिए बदलाव कैसे किया, जैसे चंद्र है, चंद्र से हमने क्या कर दिया, चाँद कर दिया, जबकि तत्सम इसका शुद्ध रूप यह है चंद्र, तत्सम शब्द है। अग्नि, इसका शुद्ध रूप अग्नि है, हम अग्नि को भी नहीं बोलते, हम अग्नि को आग बोलते हैं। जीवा, जीवा, जीवा को जीव बोलते हैं, जीव है वो तद्भव शब्द है। अब सामान्य एक इसकी पहचान होती है कि जो हम आम बोलचाल में हिंदी में भाषा में जो शब्द बोलते हैं वो लगभग हम नब्बे प्रतिशत है वो तद्भव शब्दों का प्रयोग करते हैं, तत्सम शब्दों का प्रयोग ही नहीं करते हैं। तो ये एक पहचान की एक बहुत आसान सी ट्रिक है। और अब देखिए ये तत्सम शब्द है, जैसे अटालिका है, अटालिका को हम अटारी कहते हैं, अटारी। अर्पण है, अर्पण को हम तद्भव शब्द में अर्पण कहते हैं, अर्पण। अब इसके अंदर क्या ध्यान क्या रखना है कि जो अण है ये जहाँ पे आएगा वहाँ तत्सम शब्द होगा और इसकी जगह तद्भव में न आ जाएगा। क्या आएगा? न आएगा। आम्र है, आम्र तत्सम शब्द है, आम्र का तद्भव होगा आम। उष्ट्र का ऊंट, कर्ण का कर्ण, गर्दभ का गधा और क्षेत्र का खेत होगा।
ये है तत्सम और तद्भव बदलाव। अब क्या होता है, तत्सम और तद्भव शब्दों के अंदर पहचान करने में थोड़ी सी दिक्कतें आने लग जाती है। जब ये प्रश्न में आ जाते हैं तो विकल्प आते हैं तो थोड़ी कन्फ्यूज़न पैदा कर देते हैं। तो इसमें क्या है, सारे शब्दों को याद कर नहीं सकते, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, हमें थोड़ी सी शॉर्ट ट्रिक है वो ध्यान रखनी पड़ती है। तो वो अगर ध्यान रखें ना तो हम इसमें लगभग काफ़ी हद तक है वो शब्दों की पहचान कर सकते हैं। एक क्या है, इसमें तद्भव शब्दों में न आएगा और वही वापस तत्सम में अगर जाएगा ना, बदलाव होगा ना, तो न की जगह अणे आ जाएगा, नंबर वन। दूसरा है ज तद्भव में आएगा, जहाँ तद्भव के अंदर ज आएगा वो तत्सम के अंदर बिल्कुल ये बदल ये बन जाएगा। जैसे जग है, जग का अगर तत्सम होगा तो यज्ञ होगा हो जाएगा। हाँ, एक और है, ग अगर तद्भव शब्द में आएगा तो वो तत्सम में ज्ञ में बदल जाएगा। ये और चीज़ ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है। उसके बाद में जहाँ चंद्र बिंदु आती है, यानी अनुनासिक जहाँ भी आता है, अनुनासिक जहाँ भी आता है वो हंड्रेड परसेंट कोई दोहराई नहीं, आंखें बंद करके कहीं भी अनुनासिक आता है तो आप तद्भव शब्द लगा देना, तद्भव शब्द होगा अनुनासिक जहाँ भी आएगा। और अनुसार आएगा वहाँ नाइन्टी नाइन प्रतिशत तत्सम शब्द होते हैं, तत्सम शब्द होते हैं अनुस्वार में, ठीक है। संयुक्ताक्षर, संयुक्ताक्षर के अंदर जो क्षेत्रज्ञ चार, क्षेत्रज्ञ और श्रेय जो है, ये इनसे मिला हुआ कोई भी शब्द आता है तो 90 परसेंट से ऊपर ये शब्द है वो तत्सम शब्द में जाएंगे, ठीक है। और री जो है वो भी तत्सम शब्द में गिना जाएगा। और भी इसकी बहुत सी ट्रिक है जिसके माध्यम से हम इनकी है वो पहचान कर सकते हैं। अगर आप तत्सम और तद्भव शब्दों का एक सेपरेट वीडियो चाहते हैं शब्दों का, तो मैं लेके आ जाऊंगा। अगर चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी इसके साथ नहीं लेके आया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थे, और आप अगर चाहते हैं तो मैं वो ज़रूर ले बना करके वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। तो अगले वीडियो में पढ़ेंगे देशज विदेशी और संकर शब्द। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप इसको देखें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।